Welcome back to another market analysis video. आज से अपने एनालिसिस वीडियोस में मैं कुछ चेंज करने वाला हूं, आपको पसंद आए नहीं पसंद आए नीचे कमेंट करके जरूर बताना। तो यहाँ पर मैं डेली की वीडियोस को डिवाइड करूंगा। जैसे हमारा फर्स्ट वीडियो जो रहेगा वो रहेगा मेनली Nifty के ऊपर, Nifty का एनालिसिस, Nifty का कल क्या करने वाला है, मेनली Nifty 50, और उसी के साथ में हम उसके मेजर पाँच से छह बड़े स्टॉक्स का सेम वीडियो में डिस्कशन करेंगे, एनालिसिस करेंगे। जैसे आईटीसी या भारती एयरटेल, हिंदुस्तान यूनिलीवर, ऐसे अच्छे स्टॉक जो इंट्राडे में काम आते हैं, बट हम उनका एनालिसिस नहीं कर पाते क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा हो जाता है। बट अब हम एक वीडियो रखेंगे Nifty और उसके स्टॉक से रिलेटेड। सेकंड वीडियो जो मैं अपलोड करूंगा वो करूंगा मैं यहां पर BankNifty और फाइनेंस सेक्टर से रिलेटेड, जिसके अंदर मैं BankNifty और Nifty फिन को एक साथ डिस्कस करूंगा। और इनके मेनली जो सारे स्टॉक्स हैं, जैसे पहले चार पांच स्टॉक्स को तो हम देखते थे, बट एसबीआई हो गया, बजाज फाइनेंस हो गया, कुछ फाइनेंस के अच्छे स्टॉक्स जिनमें intraday trading होती है उनको हम डिस्कस नहीं करते थे। तो सेकंड वीडियो में हम BankNifty, Nifty फिन और इसके मेजर कुछ स्टॉक्स का डिस्कशन करेंगे। एंड थर्ड वीडियो में यहां पर मैं Sensex के ऊपर एक छोटा वीडियो दो तीन मिनट का बनाऊंगा, क्योंकि Sensex में भी एक्सपायरी होती है ऑप्शंस की, काफी अच्छे ट्रेड मिलते हैं, काफी सारे स्टूडेंट जो है आजकल इसमें प्रॉफिट बना रहे हैं। तो एक तीसरा वीडियो बनेगा दो से तीन मिनट का, जिसमें हम Sensex को भी एनालाइज करेंगे। इसके अलावा पोस्ट मार्केट एनालिसिस वीडियो अगर कुछ लर्निंग मिलता है तो उसका पर्टिकुलर वीडियो बनता है तो वो बना के दूंगा, अदरवाइज इन्हीं तीनों वीडियोस के अंदर जो लर्निंग पॉइंट होगा उनको कवर करूंगा, या फिर मे बी टाइम बचा तो उसके ऊपर भी हम दो तीन मिनट का एक लर्निंग वीडियो, जब भी हमें कोई लर्निंग पॉइंट दिखता है उसको ऐड करेंगे। तो कॉन्सेप्ट कैसा लगा जरूर बताना। देखो इससे मेरा भी थोड़ा सा होगा नेगेटिव, मेरे लिए भी है, क्योंकि जितनी सेपरेट वीडियोस बनेगी उतने व्यूज कम आएंगे, रीच कम होगी, मेरा चैनल और स्लो ग्रोथ होगा। बट एक बेनिफिट इससे ये निकलता है कि मेरी नजर में भी ये सारे स्टॉक्स रहेंगे और मैं आपको भी डेली बेसिस पर बताऊंगा, तो ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज ज्यादा मिलेगी। हम यूट्यूब ग्रोथ की ना सोच के ये सोच के ये सोचूं मैं कि आपको भी स्टॉक्स का एनालिसिस ज्यादा मिल रहा है, जिसको Nifty में इंटरेस्ट है, जिसको BankNifty में इंटरेस्टेड है, वो उसी हिसाब से ट्रेड करेगा, तो अपॉर्चुनिटीज ज्यादा मिलेगी, सीखने को ज्यादा मिलेगा। यूट्यूब ग्रोथ की बात हम बाद में देख लेंगे, ठीक है। तो अभी हम आज का एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। पहले हमारे पास Nifty का चार्ट है, पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम ओपन करते हैं। आज मार्केट कैसे बिहेव किया, सिंपली यहाँ पर देखो उन्नीस हजार छह सौ बीस के आसपास आपको यहाँ पर हाई लगा, नीचे का लो हमारे पास लगा उन्नीस हजार पांच सौ तीस के आसपास। जैसा डिस्कस किए थे भाई, ट्रेड तो मिल जाएगा नो डाउट, फाइव फिफ्टी के ऊपर एक ट्रेड मिल जाएगा। तो मार्केट ने गैप अप ओपनिंग दी, नीचे आया साढ़े पांच सौ को एग्जैक्ट यहां पर सपोर्ट बनाया, सपोर्ट लेके डबल बॉटम बना के यहाँ पर एक अच्छा कैंडल स्टिक डब्ल्यू पैटर्न देके ये आपको यहाँ से एक 620 तक की मोमेंटम दिया। एग्जैक्ट यही चीजें मैंने आपको बताई थी कि इन्हीं लेवल्स के आसपास ब्रेकआउट देके सपोर्ट ले सकता है। अगर मॉर्निंग कैंडल में निकलता तो ट्रेड बन जाता, बट अगर गैप अप आ गया है तो ट्रेड का वेट करना बनता है। गैप अप के बाद में गिरा, बेस बनाया, जो मैंने आपको सिखाया भी है बेस रिवर्सल क्या होता है, दो बॉटम लगने का वेट करो, उसके बाद में अच्छी ऐसी कैंडल्स देख के बाय करो, तो आपको एक अच्छा ट्रेड मिल गया। अभी हम बात करें Nifty कल कैसे ट्रेड कर सकता है, तो डेली कैंडल में आप जाएंगे, यहां पर सिंपली आप देखेंगे कि बुलिश मोमेंटम आपको कहीं ना कहीं चार्ट के ऊपर दिखाई दी है। जैसा बोला था कि ये नाइनटीन थ्री हंड्रेड स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, इसके पास में वापस आना ही नहीं चाहिए, और इधर से तीन दिन में आपको वापस नाइनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड तक का टारगेट मिल चुका है। अभी सिक्स हंड्रेड के ऊपर यहां पर बुलिश होता है, थोड़ी सी रेंज है सिक्स हंड्रेड टू एट हंड्रेड का लेवल, ये सारे आपके लिए यहां पर साइडवेज जोन बनेगा।
200 पॉइंट तक मार्केट साइडवेज टू बुलिश है, ज्यादा बुलिश मोमेंटम नहीं आएगी। बट साइडवेज टू बुलिश में भी ट्रेड मिल सकते हैं। जब 800 को क्रॉस करके ऊपर निकलेगा तो अगेन हम 20,000 का वेट करेंगे। बट फिलहाल 600 से 200 का लेवल जो है, 600 से 800 का लेवल, ये 200 पॉइंट की जो मोमेंटम है ये हमारे लिए थोड़ी सी साइडवेज टू बुलिश लग रही है। कल का दिन हम थोड़ा सा साइडवेज प्लान कर सकते हैं। आज भी वॉलेटिलिटी हाई रही। अब देखते हैं इसको कैसे ट्रेड करना है। यहाँ पर चार्ट को जूम आउट करके हम सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ कर लेते हैं। देखो मैं काफी कोशिश करता हूँ हर तरीके से आपको जो है वीडियो के अंदर सिखाऊं। पहला हमारा सपोर्ट जो नीचे बना हुआ वो 450 का है, 450 इंपॉर्टेंट लेवल होने वाला है। इसके ऊपर अगर हम देखें तो आज जहां पर सपोर्ट लिया है 530 टू 550 का लेवल, ये पूरे जोन मार्क करके रख लेना। 530 से 550 का लेवल Nifty में ये आपके लिए सपोर्ट का काम करेगा। अगेन इसके ऊपर जो रेजिस्टेंस बनता है वो रेजिस्टेंस आपका पहला तो यही है 640 के आसपास। 640 क्रॉस होता है तो फिर आपका मेन रेजिस्टेंस 640 को भी हटा दो, 680, 680 के आसपास इसको शिफ्ट कर दो। तो यहां पर हमारे पास लेवल निकल के आया भाई 535, 550 के आसपास, 550 के आसपास हमें नीचे मिलता है बाय करने के लिए। कल तो हैमर वगैरह देख के हम यहाँ पर बाय कर सकते हैं। हमारा ऊपर का टारगेट 680, 19,680 के आसपास का होना चाहिए। 680 ऊपर ब्रेक होता है तो 19,750 और 800 तक जाएंगे, बट फिलहाल 680 को दिमाग में रखकर ही हम कल ट्रेड करेंगे। इससे बड़ी पोजीशन हमें बाइंग साइड में, वन साइडेड में नहीं जाना है। 680 के आसपास थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग करनी है। बंद हुआ है 600 के आसपास। अभी यही चीज देखने वाली होती है। नीचे आ गई हमारे पास एक ट्रेंड लाइन, मान के चलो अगर यहां से ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके नीचे गिरता भी है ना, छोटा मोटा सेल आप इसके नीचे सेल कर सकते हो। जैसे आप मान के चलो कि 560 के नीचे निकल रहा है अगर, या 570 के नीचे निकल रहा है, 19,570 के नीचे निकल रहा है, इस रेंज के नीचे बिल्कुल फ्लैट ओपनिंग देता है। ये मैं बात कर रहा हूं बिल्कुल फ्लैट ओपनिंग की। जैसे हमने लेवल मार्क किया भाई 680 के आसपास प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, 535 के आसपास हम वापस से बाइंग का ट्राई करेंगे, 535 या 550 के आसपास। बट कहीं ना कहीं ये छोटी सी रेंज भी आपको ट्रेड दे सकती है अगर इसके बीच में ही ओपन हुआ तो। फ्लैट ओपनिंग देता है, 19,610 को ऊपर ब्रेक करता है तो बाय करो। पहला टारगेट 19,610 के ऊपर आपका सीधा 680 तक का होना चाहिए, ठीक है। कैंडल की क्लोजिंग मिलना जरूरी है। अगर मार्केट इसी रेंज में ओपन होता है और ऊपर ना निकल के नीचे निकलता है 580 या 570 के नीचे, 570 के नीचे टारगेट कितना है, 550 के आसपास का टारगेट है ना, तो ये 20 पॉइंट के लिए ट्रेड करना बनता नहीं है। तो कहने का मतलब है हम 535 550 के आसपास हैमर वगैरह देख के बुलिश पोजीशन लेंगे, बट ऊपर के लेवल पे अगर 610 के ऊपर कैंडल क्लोजिंग देता है, 610 के ऊपर हम वापस से बाय करेंगे। 610 के ऊपर हमारा टारगेट 680 का होना चाहिए। बट ऑलरेडी अगर गैप अप वगैरह कुछ आ गया 670 680 के आसपास हमें Nifty मिलता है, 19,680 के आसपास, तो एक बड़े गैप अप में शूटिंग स्टार वगैरह देख के हम मॉर्निंग के अंदर ही थोड़ी सेलिंग प्लान कर सकते हैं। अगर नीचे तोड़ता है 530 का लेवल नीचे तोड़ता है तो यहां से सेलिंग फिर आपको सीधा 450 तक दिखाई दे सकती है। 450 के नीचे और बड़ी सेलिंग प्लान कर सकते हैं। अब हमारा पहला स्टॉक है आज आईटीसी। आईटीसी देखो यहाँ पे डेली कैंडल में देखेंगे हम, स्टॉक्स को ज्यादा 15 मिनट टाइम फ्रेम में नहीं निकालेंगे।
एक कैंडल इनफ होती है स्टॉक्स को देखने के लिए। अभी देखो आईटीसी में आपको कंटिन्यू सेलिंग यहाँ पर दिखाई दे रही थी, ये सेलिंग आकर कहां पर रुकी, करीब 450 के लेवल के आसपास, और 450 पहले हमारे लिए रेजिस्टेंस हुआ करते थे, अभी ये हमारे लिए सपोर्ट बन गया। एक बड़ी सेलिंग के बाद में हमें यहाँ पर एक डोजी दिखाई दिया है। अब ये डोजी का हाई ब्रेक होगा तो एक छोटा पोजीशन इंट्राडे में बुलिश बन सकता है। अगर डोजी का लो ब्रेक हुआ तो जो सेलिंग है वो थोड़ी सी स्लो रहेगी, बट सेलिंग फिर भी आ सकती है। तो हमें सेल करना है इसको 448 के नीचे इंट्राडे में निकलता है, इन लो के नीचे तो हम यहाँ पर सेल करेंगे, एक से डेढ़ परसेंट का टारगेट लेंगे। अगर ऊपर निकलता है, क्रॉस करता है तो 457 के ऊपर हम एक से डेढ़ परसेंट के लिए इसको बाय ट्रेड ले सकते हैं, दोनों तरफ डोजी को प्ले कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है हमारे पास Bharti Airtel. Daily candle Bharti Airtel आप देखेंगे 900 का लो हाई लगाया है, 900 हाई के आसपास ट्रिपल टॉप टाइप का आपके पास यहाँ पर बनता हुआ दिखाई दे रहा है, प्रॉपर रेजिस्टेंस बना हुआ है, बट यहाँ पर एक रेंज है 860 से लेकर 900, ये 40 पॉइंट के अंदर भारती एयरटेल घूमता ही रहता है। पहला क्या टारगेट हमारा होना चाहिए, पहला एक्शन हमारा ये होना चाहिए कि अगर 900 ब्रेक करे तो बाइंग साइड में जाना ही जाना है। अगर 900 के आसपास आके मॉर्निंग में 15 मिनट के अंदर शूटिंग स्टार वगैरह देता है तो 900 पे फिर से रिजेक्ट हो रहा है, सेल कर सकते हैं। इसके अलावा आपका कोई एक्शन नहीं होना चाहिए। 900 रेजिस्टेंस पे है तो रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ तो बाय, रेजिस्टेंस पे शूटिंग स्टार वगैरह नेगेटिव कैंडल मिला तो यहाँ पर सेल। यही एक डेढ़ परसेंट का मोमेंटम हम इंट्राडे में प्ले कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है हमारे पास हिंदुस्तान यूनिलीवर। अभी देखो कितना अच्छा पैटर्न बना है इसके अंदर बाय करने के लिए, इसलिए मैंने स्टॉक्स को और ऐड किया क्योंकि आपको अपॉर्चुनिटीज जो है ज़्यादा मिलने वाली है ट्रेडिंग की, स्टॉक्स में भी काफ़ी अच्छे प्रॉफिट बनते हैं। अभी यहाँ पर ये नीचे गिर रहा था, इसने पहले एक अटेम्प्ट किया ऊपर जाने का, नहीं जा पाया, नीचे गिरा, दूसरा अटेम्प्ट किया, नहीं जा पाया, तीसरे अटेम्प्ट में आज इसने डबल बॉटम क्लियरली बना दिया। अब ये दो डब्लू पैटर्न तो बन गया है देखने में तो, बट यहाँ पर दोनों जगह मारूबोजू टाइप की कैंडल्स है। अगर इनका यहाँ पर हाई ब्रेक होगा तो आपको काफी अच्छा ट्रेड मिलेगा। 2580 के ऊपर आप यहाँ पर हिंदुस्तान यूनिलीवर में बाय कर सकते हो। 2580 के ऊपर पहला टारगेट आपका 2620 पॉइंट का होना चाहिए, जो एक परसेंट भी नहीं होता है, बट फिर भी 20 पॉइंट काफी होते हैं क्योंकि मार्जिन मिलता है हमें स्टॉक्स में तो काफी अच्छे ट्रेड मिल सकते हैं। 2600 का टारगेट 2580 के ऊपर और 2600 ऊपर ब्रेक हो रहा है तो आपका टारगेट होना चाहिए 2630 का। एक सवा परसेंट की मोमेंटम और ऊपर देखने को मिल जाएगी 2600 के ऊपर। नेक्स्ट स्टॉक है हमारे पास इन्फोसिस, 1393 के आसपास है, कंटिन्यूअसली ऊपर जा रहा है इन्फोसिस। जैसा मैंने आपको बताया था कि 10% ऐसे स्टॉक्स नीचे गिरने के बाद में और सेलिंग नहीं दिखा सकते, आपको हमेशा एक बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलती है। मैंने आपको 1350 के आसपास बाय कराया, आज तेरह सौ चौरानवे पचानवे के आसपास आ चुका है, करीब 45 पॉइंट मिल रहे हैं तो 3% का प्रॉफिट मिल रहा है। अभी इसको होल्ड करो। इंट्राडे वाले अब पोजिशनली फ्रेश ट्रेड मत उठाना, यहाँ पर थोड़ा ऊपर आने के बाद आप ट्रैप हो सकते हो। देखो यहाँ पर 1400 के लेवल पे अगर बाय करते हो ना तो आपका स्टॉप लॉस 1350 के नीचे रहेगा। तीन साढ़े तीन परसेंट का स्टॉप लॉस लगाना पोजिशनल ट्रेड में मेरे को तो इतना भी ज्यादा लगता है। एक डेढ़ परसेंट के स्टॉप लॉस के साथ में ट्रेड मिल जाए, जैसे 1350 पे बाय को बोला था, वहां पर 1330 का स्टॉप लॉस लगा के बाय हो सकता था और काफी अच्छा प्रॉफिट तीन percent one is to three हमें देखने को मिल गया।
इंट्राडे में उठा सकते हैं, तेरह सौ पचानवे के ऊपर इंट्राडे में निकलता है तो चौदह सौ पाँच या चौदह सौ दस तक के टारगेट के लिए दस पंद्रह पॉइंट के लिए उठा सकते हैं, दो चार पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा के। नेक्स्ट स्टॉक है हमारे पास टीसीएस, चौंतीस सौ तिरासी के आसपास है, थर्टी फोर हंड्रेड के ऊपर बोला ही था मैंने आपको, बुलिश हो सकता है, एक और मोमेंटम देखने को मिल जाएगी। थर्टी फोर हंड्रेड के ऊपर थ्री फोर एट थ्री तक टोटल आ चुका है। अब ये मोमेंटम अगर कल कंटिन्यू हुई तो और मोमेंटम आपको देखने को मिल जाएगी। टारगेट आपके थ्री फाइव टू जीरो तक के मिनिमम होने चाहिए। पैंतीस सौ बीस तक आने तक हम इसको ट्रेड कर सकते हैं। ट्रेड प्लान हमारा होना चाहिए चौंतीस सौ अस्सी के ऊपर, चौंतीस सौ अस्सी के ऊपर निकलता है आज के हाई के ऊपर, या चौंतीस सौ नब्बे ले लो, सॉरी इसको थ्री फोर नाइन जीरो के ऊपर थ्री फाइव टू जीरो, तीस एक पॉइंट की मोमेंटम आपको वन परसेंट इजीली कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। नेक्स्ट स्टॉक है हमारे पास रिलायंस, पच्चीस सौ तेईस के आसपास है। रिलायंस भी देखो डबल बॉटम बनाता हुआ दिखाई दे रहा है। मैंने आपको मार्केट में पहले भी बोला था कि यहाँ बॉटम लगेगा, ये एक बड़ी गिरावट नहीं है। रिलायंस में भी बॉटम दिखा और मोस्टली स्टॉक्स के अंदर आज आपको एक व्यू मिल रहा होगा, जैसे हमने मेनली पांच छह स्टॉक बड़े डिस्कस किए जिनका मार्केट कैप काफी बड़ा है, तो सब में हम देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं बुलिश ट्रेड मिल रहा है, जिसकी वजह से हमें एक Nifty का ओवरऑल व्यू मिल गया कि थोड़ा सा Nifty अपसाइड ही पुश हो रहा है। जब तक ये स्टॉक्स नीचे की तरफ कोई पैटर्न नहीं बनाएंगे तब तक Nifty में बड़ी गिरावट नहीं आएगी। तो इन्हीं चीजों की वजह से आज मैंने स्टॉक्स को ज्यादा ऐड करने का सोचा है अपनी एनालिसिस वीडियोस के अंदर। एक क्लियर कट व्यू मिल जाता है हमें मार्केट के डायरेक्शन का। रिलायंस की बात करें, डबल बॉटम बन रहा है, पर ये डब्ल्यू पैटर्न तो ऊपर पच्चीस सौ साठ के ऊपर जाके ब्रेक होगा। फिलहाल हम इसको ट्रेड कर सकते हैं पच्चीस सौ पैंतीस के ऊपर। पच्चीस सौ पैंतीस के ऊपर निकला तो पच्चीस सौ साठ तक का टारगेट इजीली मिल जाएगा, इसके ऊपर पच्चीस तीस पॉइंट मिल जाएंगे। अगर टू फाइव सिक्स जीरो ऊपर ब्रेक होगा तो फिर अगेन twenty six hundred, twenty six hundred forty तक के टारगेट भी हम रिलायंस के अंदर लेके चलेंगे। If you like this video please click on like button and subscribe the channel. Thank you.